हैश्टेग डिस्टिक बसोली एक बार फिर ट्रेंड कर रहा है सारे सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म्स के ओपर मैं आपको बता दूँ कि बीते कुछ साल पहले यानि कि चंद कोई एक या दो साल पहले ये एक आवाजें उठने शुरू हुई थी कि डिस्टिक बसोली में बनना चाहिए और बसोली को डिस्टिक का दरजा डिस्टिक का कैडर मिलना चाहिए और पूर्ण रूप से जो है वो डिस्टिक मिलनी चाहिए एक बार फिर अब चुनावी विगुल बज चुका है और एक बार फिर जो है ये पोस्ट जो है वो काफी समय जो है वो ट्रेंडिंग में चल रही है और मैं खुद रहने वाला बसोली का हूँ तो इसलिए मैं भी ऑवास ओठाता हूँ कि बसोली के लिए डिस्टिक को गोशित कर देना चाहिए और आपको बता दें कि भाजपा बसोली को पहाडी जिला जो है वो गोशित करती है यारे कि बसोली, बनी, बिलावर इन एलाकों को पहाडी जिला में रखती है लेकिन ये पहाडी जिला क्या है ये मेरी समझ में भी नहीं है अगर तो ये मानते हैं कि ये पहाडी जिला है तो यहां पे S-T का दरजा जो है यहां के लोगों को मिलना चाहिए क्योंकि आप पहाड़ी सा जोड़ रहे हैं और पहाड़ीयों को वैसे ही S.T. का दर्जा जो है वो मिला है तो आप अगर बसोली, बनी और बिलावर को पहाड़ी जिला कहते हो तो यहाँ पे S.T. का दर्जा दे दीजिए हमें कोई अपती नहीं है अगर आप यहाँ के लोगों को पहाड़ी नहीं मानते हो और सिर्फ कोई प्रोपोगंडा के चलते हैं आप बसोली के लोगों के साथ बनी के लोगों के साथ यह बलावर के लोगों के साथ कोई प्रोपागंडा कर रहे हो तो आपको यहाँ पे पून रूप से जो है वो डिस् प्राना जो है एक इतिहास है बसोली का और वर्ल्ड फेमस राम लिल्ला वर्ल्ड फेमस बसोली की पेंटिंग और वर्ल्ड फेमस बसोली का पश्मीना शाल ये पूरे विशम में बसोली को इस तीन चीजों से जो है वो जाना जाता है अगर तो नई डिस्टिक्स बनने हैं ले से भी बसोली एक टफ टेरिन इलाका है बड़े दूर दराज में जाके लोग बसे हुए है और कठुआ में जब उनको आना पड़ता है तो बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है एक एक दिन लग जाता है कठुआ पूंचने में और अपना डिस्टिक का काम जो उनका का दर दर्जा देते हैं जो अभी सेंटर की में ने पहाडियों को दी है अगर आप बसोली बनी और बिलावर को पहाडी मानते हैं तो वहां पे का दर्जा बहाल कीजिए अगर your असिजिए का दरजा बहाल करते हैं तो वहां पर पून रूप से जो है डिस्टिक का दरजा जो है उसको बहाल कर देना चाहिए और वहां पर आल्रेडी पहले भी एडीसी की पोस्ट जो है वहां पर मुझूद है एक डीसी बिठाना है और उसके बाद जो भी डिस्टिक के अंदर रहती ह सब चीजें वहां पर बठानी है जमीन काफी है सब कुछ वहां पर वैलिबिल्टी हो जाएगी और वैसे भी मैं समझता हूं कि जब डिस्टी का कैडर बसोली को मिलेगा तो बसोली की शवी भी जो है वो कोई ही न कहीं जो है वो चेंज होगी और बड़ा ही प्राना एक इतिह समझा और उसके बाद हमने भी अपने इस चैनल के प्लैटफॉर्म के माधिम से जो है एक आवाज उन लोगों की बलंद करने की कोशिश की और मैं खुद बसोली का रहने वाला हूं तो मैंने भी जरूरी समझा के बसोली की डिस्टी के लिए आवाज जो है वो बलंद की जा कर देक आप इसी तरह से बढ़ रहे हैं दानी उसनाओं के साथ मुझे दीजिए अजासत अदाव वसलाओं लेकूं